कांग्रेस विधायक विक्रम मंडावी के काफिले पर नक्सलियों द्वारा किए गए फायरिंग के मामले में गृहमंत्री ताम्रध्वज साहू ने कहा कि विक्रम मंडावी गंगलूर की तरफ दौरे पर जाने वाले थे। उनको पुलिस वालों ने मना किया था कि वहाँ मत जाइए, बिना फोर्स और बिना सिक्योरिटी के जाना उचित नहीं है, लेकिन वह रोकने के बाद भी गए और सकुशल लौट आए हैं। उनके पीछे जिला पंचायत सदस्य आ रही थी, उन्होंने गोली चलने और टायर पर लगने की बात कही है। हालाँकि पीछे आ रहे पत्रकारों के दल पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। टायर बदलते जरूर पत्रकारों ने उन्हें देखा था।
अभी प्राप्त जानकारी के अनुसार विक्रम मंडावी जी उधर गंगलूर की तरफ दौरे में जाने वाले थे। उनको सुरक्षा बलों के द्वारा, एसपी के द्वारा रोका गया कि उधर मत जाइए, क्योंकि बिना सूचना, बिना फोर्स, बिना सिक्योरिटी के उचित नहीं है। पर वो गए, वहाँ जाने के बाद भी रोका गया। उनको कहा गया कि हेलीकॉप्टर हमारे पास है, उससे कर देते हैं, पर वो गए भी और सकुशल वापस भी आए हैं। उनके काफिले पर कहीं पर भी कोई नक्सली हमले की जानकारी अभी नहीं आई है। उनके पीछे जिला पंचायत सदस्य अध्यक्ष जो आ रही थी, उनका कहना है कि फायरिंग हुआ है ऐसा। उसके पीछे पत्रकारों का दल था, वो भी आया, वो भी उनके ऊपर भी कोई कार्यवाही नहीं हुई, न उन्होंने कोई जानकारी दी। टायर बदलते ज़रूर उनने देखा गाड़ी का। इसके अलावा अभी और विस्तृत जानकारी मंगाया जा रहा है, लेकिन वहाँ सभी कुशल हैं, कहीं पर भी कोई कैजुअल्टी नहीं हुई।
ये लगातार सुरक्षा बलों की तरफ से जब बताया भी जाता है उसके बाद भी जनप्रतिनिधि विधायक जो है वो ज़बरदस्ती इस तरीके से दौरे पर जाते हैं, इसको लेकर क्या?
हम लोग बार बार कहते हैं कि इस प्रकार की घटना ना हो उसके लिए, क्योंकि सुरक्षा हम मुहैया कराने में कहीं पीछे नहीं हैं। एक एक व्यक्ति के लिए पूरी सुरक्षा मुहैया कराते हैं, पर क्यों ऐसा करते हैं एक बात समझ में नहीं आता। जान सबकी कीमती है और कोई भी काम करें अपने आप को सुरक्षित रखकर करें, ऐसा आग्रह पहले भी हम लोग करते आए हैं, अभी भी कर रहे हैं कि जाने के पहले सूचना दें, हम लोग सुरक्षा व्यवस्था कर लें, उसके बाद जाएं, किसी को कोई मनाही।